नमस्कार, आपका स्वागत है। सूर्य ग्रहण के बाद अगले पंद्रह दिनों में लगने जा रहा है साल का अंतिम Chandra Grahan जो बदल देगा इन चार राशि वालों का जीवन। इन राशि वालों को ये Chandra Grahan सुख, समृद्धि, संपन्नता और अपार धन की प्राप्ति करने का अवसर प्रदान करेगा। दोस्तों 25 अक्टूबर को लगे सूर्य ग्रहण के बाद अब 8 नवंबर को साल का अंतिम Chandra Grahan लगने जा रहा है, जो लोगों के मन में चिंता बढ़ाने वाला होगा। ज्योतिष में ऐसे पंद्रह दिनों के अंदर दो ग्रहण का आना किसी बड़े अशुभ होने का संकेत माना जाता है। और ज्योतिष के अनुसार ग्रह नक्षत्रों के परिवर्तन की तरह ग्रहण का असर भी सभी राशियों पर देखने को मिलता है, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या Chandra Grahan ग्रहण। इस ग्रहण के बाद आने वाले करीब एक महीने तक का समय बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस ग्रहण का प्रभाव कुछ राशि वालों के लिए शुभकारी होगा तो चार राशियों के जातक बनेंगे रंग से राजा। उन्हें होगी अपार धन, सुख, समृद्धि की प्राप्ति। आज के वीडियो में हम उन्हीं के बारे में जान लेंगे और साथ ही ग्रहणों के दुष्प्रभाव से बचकर शुभ प्रभाव बढ़ाने के आसान उपाय भी बताएंगे ताकि आपको इस शुभ समय का ज्यादा से ज्यादा लाभ मिल सके। इन उपायों को नजरअंदाज बिल्कुल ना करें, ऐसा करने से द्वार पर आई लक्ष्मी वापस जा सकती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कमेंट बॉक्स में जय चंद्रदेव जरूर लिखें। दोस्तों, लगातार दो ग्रहण का आना कोई पहली बार नहीं हो रहा। महाभारत काल में भी पंद्रह दिनों में दो ग्रहण लगे थे। उस समय हुए महायुद्ध में लाखों लोग बुरी तरह से प्रभावित हुए थे। इसी कारण इन्हें किसी बड़ी विपदा का संकेत माना जाता है। मंगलवार 8 नवंबर 2022 का Chandra Grahan भारत समेत उत्तर और पूर्वी यूरोप, एशिया के समेत देश के अधिकांश हिस्सों में देखा जा सकता है। ऐसे में इन क्षेत्रों में कई जगह देशों के बीच तनाव बढ़ने के अलावा कुछ जगह युद्ध जैसे हालात बनने के भी संकेत है। इस Chandra Grahan का प्रभाव भारत पर भी पड़ेगा। भारत में ये रांची, गुवाहाटी, कोलकाता, सिलीगुड़ी और पटना जैसे शहरों में देव दीपावली के दिन दिखेगा। Chandra Grahan का सूतक काल ग्रहण से 9 घंटे पहले लग जाता है और ग्रहण समाप्त होने के बाद समाप्त हो जाता है। ऐसे में सूतक लगने से पहले ही देव दीपावली मनाई जाएगी। भारत के समय के अनुसार 8 नवंबर को यह ग्रहण दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक लगेगा। Chandra Grahan का स्पर्शकाल शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर शुरू होगा और मोक्ष शाम सात बजकर छब्बीस मिनट पर होगा। Chandra Grahan में सूतक काल के नियमों का पालन आपको अवश्य करना चाहिए। घर के अंदर सूर्य किरणों से बचने के लिए खिड़कियों को मोटे पर्दे से ढक दें। सूतक काल के दौरान जितना मुमकिन हो भगवान की भक्ति में अपना मन लगाएं। भगवान का ध्यान करें, लेकिन मूर्तियों को स्पर्श न करें। सूतक काल लगने के दौरान खाना ना बनाएं, ना ही खाएं। अगर पहले बना खाना रखा है तो उसमें तुलसी के पत्ते डालकर रख दें। जब सूतक काल समाप्त हो जाए तब घर को साफ करें, स्नान करें। घर में गंगाजल छिड़कें और दोबारा पूजा पाठ करें। स्नान के बाद बालों को ना निचोड़े। सूतक काल में किसी भी गर्भवती महिला को घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए और इस दौरान विशेष सावधानियां बरतनी चाहिए।
ग्रहण की छाया आपके गर्भ में पल रहे शिशु पर ना पड़े। शास्त्रों के अनुसार सूतक काल में दांतों की सफाई और बालों में कंघी भी नहीं करनी चाहिए। सूतक काल चल रहा हो तो सोना भी नहीं चाहिए। ग्रहण काल के दौरान कोई भी धारदार वस्तु जैसे कैंची, छुरी आदि को ना छुए। इस दौरान काम या क्रोध जैसे नकारात्मक विचारों को अपने मन में ना आने दें। महज पंद्रह दिनों में लग रहे दो ग्रहणों का सभी राशि के जातकों के जीवन पर बड़ा असर पड़ेगा, लेकिन ये चार राशियां कुछ ज्यादा ही प्रभावित रहेंगी। तो चलिए दोस्तों जानते उन राशियों के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। सबसे पहली खुशकिस्मत राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए यह Chandra Grahan बड़े शुभ समाचार लेकर आ रहा है। ज्योतिष के अनुसार Chandra Grahan का प्रभाव सबसे ज्यादा तुला राशि पर ही पड़ेगा। समाज में आपके मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेंगी। सभी आपका सम्मान करेंगे। रिश्तेदारों से किसी काम को लेकर सहायता भी मिलेगी। वैसे तुला वालों के लिए नवंबर का पूरा महीना ही बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। अब तक आपने जितनी भी कोशिश की है उसका शुभ फल पाने का समय अब आया है। अगर आप व्यवसायी हैं तो पहले कभी नहीं मिली ऐसी बढ़ोतरी आपके व्यापार में मिलेगी। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको बड़ा पदभार या वेतन में वृद्धि मिल सकती है। ये समय आपको पद, प्रतिष्ठा और मान सम्मान के साथ ही आपकी हर मनोकामना पूरी करेगा, लेकिन आपको सेहत और खर्च पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। समय और धन दोनों को सोच समझकर खर्च करें। अति उत्साहित होकर लिए गए निर्णय आपको मुश्किल में डाल सकते हैं। दोस्तों हम Chandra Grahan के बाद कुछ खास चीजों का दान करने से ग्रहण के दुष्प्रभाव दूर होते हैं और जीवन में अचानक होने वाली घटनाओं से बचाव होता है। तुला राशि के जातक इस Chandra Grahan के बाद चांदी का दान करना शुभ फलदायक होता है। दूसरी भाग्यशाली राशि है मेष राशि। करियर के दृष्टिकोण से देखें तो इस महीने आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी होगी, लेकिन ग्रहण के आसपास का समय व्यापार में उतार चढ़ाव होने के बावजूद भी अच्छा खासा धन लाभ प्रदान करने वाला होगा, तो आर्थिक स्थिति आपकी उत्तम रहने वाली है। मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन लाभ उतना ही बड़ा होगा। लेकिन दशम भाव पर वक्री मंगल की दृष्टि होने से आपका अपने कार्यक्षेत्र में किसी से झगड़ा होने की नौबत आ सकती है, इसीलिए थोड़ी सावधानी रखें। इसलिए आप इस समय में मीठे बोल बोले और अपना काम चला लें, यही इस समय सफलता का मंत्र होगा। इस समय में यात्रा आदि के कारण आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को मानसिक तनाव भी हो सकता है। स्वास्थ्य के प्रति इस दौरान सावधान रहना होगा। खाने पीने पर ध्यान देना होगा। इस ग्रहण के बाद जरूरतमंदों को चावल का दान करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति हो सकती है। अगली खुशनसीब राशि है कन्या राशि। कन्या वालों के लिए ये ग्रहण लाभकारी साबित होगा।
एक से ज्यादा माध्यमों से धन प्राप्ति हो सकती है, जो आपकी आर्थिक स्थिति को बढ़िया बना सकती है। सरकारी क्षेत्र से लाभ के प्रबल योग बनेंगे। कुछ जातक इस समय नया घर भी खरीद सकते हैं। अचानक से कुछ धन प्राप्ति के योग बन सकते हैं। शनि महाराज पंचम भाव में बैठकर पूर्ण दृष्टि एकादश भाव पर आने से एक नियमित आमदनी बनी रहेंगी, जो आपके खर्चों को पूरा करने में मददगार बनेगी और आपका कोई काम नहीं रुकेगा। व्यापार कर रहे लोगों को अपने व्यावसायिक साझेदार के माध्यम से आर्थिक लाभ मिल सकते हैं। अगर आप अपने जीवन साथी के नाम से ही उनके साथ कोई काम करते हैं तो इस दौरान आप पर लाभ के योग बन सकते हैं। कन्या राशि के जातक जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें मंगल देव की कृपा से सफलता प्राप्त हो सकती है और बुध देव के गोचर से जातकों की आमदनी में बढ़ोतरी हो सकती है। लेकिन सेहत का ख्याल करना होगा। आपको भोजन से जुड़ी परेशानियां मुंह के छाले में दर्द या आंख संबंधी समस्या से पीड़ित कर सकती है। बाकी हर चीज कुशल मंगल होगी। आप Chandra Grahan पर विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र का पाठ करें। ग्रहण के बाद विशेष रूप से चावल का दान करें। इससे आपको मिलने वाले शुभ फलों में कोई विज्ञान नहीं आएंगे। अगली भाग्यशाली राशि है कुंभ राशि। यह ग्रहण कुंभ राशि वालों के लिए शुभ संकेत देता दिख रहा है। सम्मान में वृद्धि के साथ ही कोई नई जिम्मेदारी भी आपको मिल सकती है। व्यापार में मेहनत करने से अच्छे फल मिल सकते हैं। आर्थिक तौर पर आपको कुछ बढ़िया नतीजे मिल सकते हैं। कहीं गया हुआ धन वापस लौटकर आएगा और परिवार की स्थिति भी अच्छी रहने से आप काफी हद तक खुश रहेंगे। अगर आप कोई नौकरी में बदलाव के लिए प्रयास कर रहे हैं तो वो बदलाव भी इस समय के आसपास में आ सकता है। नई नौकरी पहले के मुकाबले ज्यादा अच्छे होने की संभावना रहेंगी। परिवार के साथ संबंध मधुर होने के अलावा अविवाहित जातकों की इस समय जीवन साथी की तलाश पूर्ण हो सकती है, लेकिन आपके प्रिय मित्रों के बीच दूरियां बढ़ने की भी संभावना है। Chandra Grahan के बाद कुंभ राशि के जातक पशु पक्षियों को पानी और दाना डालें। प्राणी सेवा आपके लिए उत्तम फलदायी होगी। दोस्तों, अब हम जानते हैं Chandra Grahan के दिन हमें नमक का क्या उपाय करना चाहिए। नमक को बरसों से ही प्राचीन काल से बच्चे की नजर उतारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एक चुटकी नमक जिस व्यक्ति को नजर लगी है, उस व्यक्ति के ऊपर से उतारकर पानी में बहा देने से आपको इसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। अगर छोटे बच्चे को नजर लगी है, यानी बच्चा घर में आते ही रोने लगता है, बहुत कुछ करने के बाद भी चुप नहीं होता है और बच्चे को अचानक बुखार आता है, तो समझ जाना चाहिए कि बच्चे को नजर लगी है। इसमें आप नमक, राई के साथ दाने और लाल मिर्च लेकर बच्चे के ऊपर से उतारकर इसे देसी आम की लकड़ी के ऊपर डालकर जला देना चाहिए। ध्यान रहे, इसे ग्रहण के दिन करने से आपके ऊपर से किसी भी तरह के भूतबाधा से छुटकारा मिल जाता है। आने वाले सुखी संपन्न जीवन की इन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जय चंद्रदेव लिखना ना भूलें। धन्यवाद।